GIT की स्मार्ट क्लास में आप सबका स्वागत है। और एमएस ऑफिस के इस क्लास में आज हम लोग पढ़ेंगे एमएस power point के बारे में। देखिए, सबसे पहले अगर हम एमएस power point के बारे में बात करें तो एमएस power point कौन सा सॉफ्टवेयर होता है? तो एमएस ऑफिस का सॉफ्टवेयर होता है और एक प्रकार का एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। इसके पहले मैंने आपको Ms Word के बारे में पढ़ाया था, पढ़ाया था ना? लेकिन Ms Word का प्रयोग हम लोग कहाँ करते थे? कोई डॉक्यूमेंट बनाने के लिए, कोई डॉक्यूमेंट तैयार करने के लिए, कोई सर्टिफिकेट डिजाइन करने के लिए और कोई लोगो बनाने के लिए हम जो है Ms Word का ज्यादा मात्रा में इस्तेमाल करते थे। कोई क्वेश्चन पेपर बनाने के लिए हम ज्यादा मात्रा में इसका इस्तेमाल करते थे। लेकिन एक्सेल का प्रयोग के बारे में अगर देखा जाए तो एक्सेल का प्रयोग हम लोग डाटा एंट्री के सभी कार्यों में करते थे। जैसे मान के चलिए कि कोई भी मैथमेटिकल्स के फॉर्मूले आपको सॉल्व करना हो तो इसके लिए आपको एक्सेल का सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करना होता था। ठीक है, कोई आपका मान के चलिए कि जैसे ईएमआई का डेटाबेस बनाना हो या पीपीएमटी आईपीएमटी हो या बहुत सारे मैंने आपको तमाम फार्मूले आपको एक्सेल में पढ़ाया है जिसमें हम डाटा एंट्री के सभी कार्यों को करते थे। लेकिन अगर हम बात करें सबसे पहले एमएस power point के बारे में तो एमएस power point भी एक प्रकार का एमएस ऑफिस का ही पैकेज है, लेकिन इसका प्रयोग हम कोई प्रेजेंटेशन बनाने के लिए करते हैं। इसका प्रयोग कोई प्रेजेंटेशन बनाने के लिए करते हैं। जैसे अगर आपको वर्ड में बनाना हो उतना बेहतर प्रेजेंटेशन आप नहीं बना सकते हैं जितना कि आपको एमएस power point में बना सकते हैं। देखिए, इसमें फायदा ये होता है कि power point में अगर आप कोई प्रेजेंटेशन डिजाइन करते हैं, power point में कोई प्रेजेंटेशन आप बनाते हैं तो उसको आप आसानी तरीके से शो करा के दिखा भी सकते हैं। समझ में आ रहा है ना? उसको आप शो करा के दिखा भी सकते हैं। लेकिन मान के चलिए कि जो काम हम power point में कर पाएंगे, क्या वो काम हम एक्सेल में कर पाएंगे? बोलिए, अगर एक्सेल में कर लेते तो फिर power point का क्या वर्क होता? समझ में आ रहा है ना? तो इसलिए जो है हम एमएस power point का प्रयोग जो है केवल प्रेजेंटेशन बनाने के लिए ही करते हैं, बाकी इसका कुछ और ज्यादा कोई इस्तेमाल नहीं। और बड़े-बड़े कंपनियों में एडवर्टाइजमेंट का डेटाबेस बनाने के लिए एमएस power point का इस्तेमाल किया जाता है। अलग-अलग प्रकार का डेटा वगैरह बनाना हो, अलग-अलग प्रकार का प्रेजेंटेशन अगर बनाना हो तो इसके लिए जो है कंपनियों में power point का इस्तेमाल किया जाता है। तो power point एक प्रकार का ऐसा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है जिसका प्रयोग करके हम किसी भी प्रेजेंटेशन को आसानी तरीके से बना सकते हैं।
कोई दिक्कत? अब चूंकि Ms Word में मैंने आपको बताना बत, बताया था कि Ms Word में भी हम किसी प्रेजेंटेशन को नहीं बनाते थे, उसमें हम कोई फॉर्म डिजाइन कर सकते थे, कोई सर्टिफिकेट डिजाइन कर सकते थे, कोई क्वेश्चन पेपर वगैरह बना सकते थे, किसी बुक का कवर पेज बना सकते थे। इतने प्रयोग के लिए हमने किसका हेल्प लिया था? किसका हेल्प लिया था? Ms Word का हेल्प लिया था। लेकिन Ms Excel के भी बारे में मैंने आपको बताया था कि Ms Word की अपेक्षा अगर हम Ms Excel के बारे में बात करें तो इसका वर्क इससे क्या होता है? बिल्कुल अलग होता है। किससे? Ms Word से। क्योंकि Ms Word का प्रयोग डेटा बनाने के लिए हम लोग करते हैं। कोई डेटा, कोई जैसे मान के चलिए कि फॉर्म डिजाइन करना हो या कोई कवर पेज बनाना हो, कोई सर्टिफिकेट डिजाइन करना हो, तो इसके लिए Ms Word का हम इस्तेमाल करते थे। लेकिन Ms Excel का प्रयोग हम तब करते हैं जब कोई बहुत सारे फॉर्मूले हों, उस फार्मूले को आपको सॉल्व करके देखना हो, तो इसके लिए हम Ms Excel का हेल्प लेते हैं। लेकिन अगर हम देखें तो ये पूरा पैकेज है किसका? एमएस ऑफिस का ही है। बोलिए, एमएस ऑफिस का ही तो पैकेज है। तो एमएस ऑफिस का जब पैकेज है तो एमएस ऑफिस के ही अंतर्गत ये सारा सॉफ्टवेयर आपका आता है। जैसे Ms Word हो गया, Ms Excel हो गया, एमएस Power Point हो गया, एमएस एक्सेस भी आता है, एमएस आउटलुक भी आता है, ये सब इसी के पैकेज होते हैं। है तो एमएस ऑफिस का ही, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का ही, लेकिन प्रयोग सबका क्या है? अलग अलग। सारे सॉफ्टवेयर का प्रयोग अलग अलग। तो वही आज की क्लास में हम लोग सीखने वाले हैं कि एमएस Power Point पे प्रॉपर तरीके से हम काम कैसे करेंगे। तो पहला चीज समझिए कि जैसे हम Ms Word हम स्टार्ट करते थे, जब हम विंडो प्लस are दबाते थे तो यहाँ पे हम टाइप करते थे विन वर्ड, याद है? विन वर्ड जब हम ओपन करते थे तो हमारे सामने यहाँ पे लिख करके आता था ब्लैंक डॉक्यूमेंट। क्या लिख के आता था? Blank document. तो हम इसको ओपन करते थे तो यहाँ पे सबसे ऊपर टाइटल बार में लिख करके आता था डॉक्यूमेंट वन और वर्ड लिख करके आता था, क्योंकि मैंने आपको लिखवाया भी है कि Ms Word को by default name document one के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, अब चलिए इसके बाद से जैसे मैंने विंडो प्लस आर दबा करके अगर मैंने एक्सेल ओपन किया था तो वहां पे क्या लिख के आता था? ब्लैंक वर्कबुक लिख के आता था। क्या लिख के आता था? ब्लैंक वर्कबुक लिख के आता था। और वही अगर हम इसको बड़ा करते थे तो ऐसा इंटरफेस हमको देखने को मिलता था और टाइटल बार में लिखा होता था बुक वन और एक्सेल। लेकिन इसको हम पेज नहीं बोलते हैं, क्या बोलते हैं? सीट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सीट बोलते हैं। लेकिन Ms Word में तो हम पेज बोलते थे ना, और Ms Excel में मैंने आपको सीट के बारे में बताया, इसको हम सीट के नाम से जानते हैं। और वही यहाँ पे लिखा हुआ है बुक वन एक्सेल, मतलब एक्सेल का by default name book one भी होता है। इसमें अनेक प्रकार के सीट होते हैं और छोटे छोटे कई प्रकार के हमारे क्या होते हैं, सेल भी होते हैं। क्योंकि सेल से मिलकर के ही हमारे सीट का निर्माण होता है। कोई दिक्कत?
अब चलिए, अब जैसे ही विंडो प्लस आर दबाएँगे, अगर power point के बारे में हम बात करें तो ऐसे भी power point को भी हम ओपन कर सकते हैं। विंडो प्लस आर दबाएँगे और यहाँ पे टाइप करेंगे P O W E R power. अब ये नहीं कि पॉइंट पूरा लिख देंगे तब नहीं ओपन होगा, ठीक है ना। इसमें पॉइंट पूरा नहीं लिखना होता है, बस पावर लिखिए P O W E R और पी एन टी शॉर्ट में लिखना होता है। अगर आप यहाँ से रन कमांड में लिखेंगे तो पावर पी एन टी आपको लिखना होता है, और जब तक पावर पी एन टी नहीं लिखेंगे तब तक आपका power point ओपन नहीं होगा। देखिए यहाँ पे मैंने बस केवल पावर पी एन टी लिखा है, स्मॉल लिखिए कैपिटल लिखिए, मतलब उससे नहीं, स्पेलिंग आपका सही होना चाहिए। और जैसे ही एंटर करेंगे तो ये power point का पेज आपके सामने आ जाएगा। अब इसमें क्या लिख करके आ रहा है, ब्लैंक प्रेजेंटेशन। क्या लिख के आता है, ब्लैंक प्रेजेंटेशन। मतलब एमएस ऑफिस का ही एक पैकेज है, एमएस ऑफिस का ही एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, लेकिन इसका इस्तेमाल हम कोई प्रेजेंटेशन बनाने के लिए कर सकते हैं। जैसे ही आप ओपन करेंगे तो यहाँ पे क्या लिख करके आ रहा है, प्रेजेंटेशन वन के नाम से लिख करके आएगा। देखिए क्या लिखा है, प्रेजेंटेशन वन और power point लिखा है। चलिए हम इसको क्लोज कर देते हैं। पुनः देखिए विंडो प्लस आर मैंने दबाया और यहाँ पे लिखना है पावर पावर पी एन टी और एंटर करिए। बस यहाँ पे लिख करके आएगा ब्लैंक प्रेजेंटेशन। जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे तो ऐसा इंटरफेस आपके सामने आएगा। इसका नाम है प्रेजेंटेशन वन और power point लिखा हुआ। तीनों में अंतर समझ में आया? लेकिन Ms Word में पेज बोला जाता था, Ms Excel में सीट बोला जाता था, लेकिन एमएस power point में स्लाइड के नाम से जाना जाता है। किस नाम से? स्लाइड के नाम से जाना जाता है। और भी स्लाइड की संख्या अगर आपको इंक्रीज करना हो तो कंट्रोल प्लस यम बटन दबाते हैं। क्या दबाते हैं? कंट्रोल प्लस यम बटन दबाते हैं। जितने बार कंट्रोल यम दबाएँगे उतने बार एक नया नया स्लाइड आपको मिलता जाएगा। कोई दिक्कत? अब देखिए चूंकि एमएस power point का पेज मैंने खोला है और एमएस power point कहाँ पे लिखना होता है, तो देखिए इसके लिए आप सर्च पे आ जाइएगा और यहाँ पे लिखिएगा power point. इसमें पीएनटी नहीं, इसमें power point लिख सकते हैं, ओपन हो जाएगा आपके सामने देखिए। लेकिन जब विंडो प्लस आर दबाइएगा तो उसमें पावर पीएनटी लिखना होता है, क्योंकि वो रन कमांड है। रन कमांड में वो जिस नाम को रन करेगा उसी नाम को हम सर्च करेंगे, तभी जाके ओपन हो पाएगा। कोई दिक्कत? चलिए अब चूंकि ब्लैंक प्रेजेंटेशन मैंने ओपन किया है और एमएस power point का सॉफ्टवेयर मैंने ओपन किया है, अब इसके बारे में पूरा आपको डिटेल में समझना है। देखिए मैंने जो है Ms Word में जब मैंने पढ़ाया था तो भी मैंने उसका introduction कराया था, पूरे सॉफ्टवेयर के बारे में मैंने introduction कराया था। सबसे टॉप वाले एरिया का नाम क्या होता है?
सबसे टॉप वाले एरिया का नाम क्या होता है? टाइटल बार होता है ना। उस टाइटल बार में ये शो करके दिखाता है कि आपके सॉफ्टवेयर का नाम क्या है। और plus minimise maximise close button के साथ साथ कौन कौन सा बटन होता है? क्लोज विंडो, क्लोज मैंने बोला है ना। मिनिमाइज मैक्सिमाइज क्लोज बटन के साथ साथ एक रिबन डिस्प्ले ऑप्शन भी पाया जाता है। रिबन डिस्प्ले ऑप्शन के नाम से यहाँ पे आइकन नहीं बना होता है, बोलिए। यहाँ पे देखिए लिखा भी है रिबन डिस्प्ले ऑप्शन। ये मैंने दोनों ऑप्शंस में पढ़ाया है, एमएस ऑफिस के एक्सेल में भी मैंने पढ़ाया है और एमएस ऑफिस के वर्ड में भी मैंने पढ़ाया है और एमएस power point में भी आपके सामने अवेलेबल है। और जब तक इसके बारे में आपको पता नहीं चलेगा, इसके बारे में समझ में नहीं आएगा, तब तक ये समझिए कि कुछ भी आपको समझ में नहीं आ पाएगा। इसलिए इसके बारे में समझना बहुत जरूरी है। तो रिबन डिस्प्ले ऑप्शन का क्या काम होता है, कोई बताएगा? बोलिए, क्या कर सकते हैं उसमें? टाइटल बार, देखिए अगर हम रिबन डिस्प्ले ऑप्शंस के बारे में बात करें तो रिबन डिस्प्ले ऑप्शन में तीन ऑप्शन आता है। कितना ऑप्शन? तीन ऑप्शन आता है। और तीन ऑप्शन का नाम है, पहला ऑप्शन का नाम है ऑटो हाइड रिबन। क्या नाम है? Auto hide ribbon. और सेकंड आता है, सेकंड जो ऑप्शन है वो है शो टैब। क्या है? शो टैब। और थर्ड जो ऑप्शन है वो है शो टैब एंड कमांड्स। देखिए मैं इसको लिख भी दे रहा हूं, इसका नाम होता है ribbon display option. Ribbon display option, इसमें तीन ऑप्शन आता है। पहला ऑप्शन का नाम मैंने क्या बताया? पहला ऑप्शन का नाम ऑटो हाइड रिबन। ये कौन पढ़ेगा? हम पढ़ेंगे। ये तीसरी बार मैं पढ़ा रहा हूं, बहुत अच्छी जानकारी है। शो टैब, और तीसरा जो है वो है आपका शो टैब एंड कमांड्स। ये तीन ऑप्शन जो बहुत इंपॉर्टेंट ऑप्शन है। पहला ऑप्शन है auto hide ribbon, second option है शो टैब, और तीसरा ऑप्शन है शो टैब एंड कमांड्स। और इसकी शॉर्टकट की भी होती है, कंट्रोल प्लस एफ वन। क्या होता है? Control plus F one. अब चूंकि देखिए, चूंकि अगर हम बात करें सबसे पहले यहाँ पे, तो यहाँ पे ये सब ऑप्शन आपको मिला किसमें?
टाइटल बार में। किसमें मिला? टाइटल बार में। टाइटल बार में ये सारे ऑप्शन आपको दिख रहे हैं कि जैसे मान के चलिए कि रिबन डिस्प्ले ऑप्शन में मैंने आपको दो ऑप्शंस के बारे में पढ़ाया, ठीक है, तीन ऑप्शन के बारे में पढ़ाया, auto hide ribbon, show tab और तीसरा है शो टैब एंड कमांड्स। लेकिन इन तीनों का प्रयोग क्या है? इन तो इन तीनों का प्रयोग क्या है, देखिए इसके बारे में मैं बता रहा हूं। अगर ऑटो हाइड रिबन का आप इस्तेमाल करेंगे तो केवल टाइटल बार को छोड़ करके शेष सभी ऑप्शन यहाँ पे अनहाइड हो जाएगा, सॉरी हाइड हो जाएगा। क्या हो जाएगा? हाइड हो जाएगा। इससे ऑटो हाइड रिबन वाले ऑप्शन से जब तीनों ऑप्शन हाइड हो जाएगा, जैसे आपका टैब भी हाइड हो जाएगा और प्लस आपका रिबन भी हाइड हो जाएगा, और आप चाहते हैं कि केवल टैब को शो कराएं तो शो टैब पे आपको क्लिक करना पड़ेगा, तो केवल आपका टैब शो होगा। लेकिन वही आप ये चाहते हैं कि जिस तरीके से पहले था वैसे लेके आए तो शो टैब एंड कमांड्स पे आपको क्लिक करना होगा। समझ में आ रहा है? इसकी शॉर्टकट की क्या होती है? कंट्रोल प्लस एफ वन होता है। देखिए इसमें मैं आपको दिखा दे रहा हूं, जैसे मैंने इस पे क्लिक किया तीन ऑप्शन आपको मिला, auto hide ribbon, show tab और तीसरा है शो टैब एंड कमांड्स। देखिए सबसे पहले इसमें पहले वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं, ऑटो हाइड रिबन। देखिए सब हाइड हो गए, पर कुछ दिख रहा है? क्या दिख रहा है? अरे टाइटल बार में ही तो दिख रहा है। ये सारे ऑप्शंस आपको दिख रहे हैं। देखिए ये टाइटल बार का ऑप्शन होता है। पुनः आप इस पे क्लिक करिए। आप किसको शो कराना चाहते हैं, तो मैंने कह दिया टैब को शो कराना चाहते हैं, तो शो टैब पे क्लिक करिए, केवल टैब आपका शो होगा। देखिए रिबन दिखा रहा है। अब आप चाहते हैं कि रिबन यानी कि टैब के साथ साथ आपको रिबन भी दिखाए, तो इसके लिए आपको लास्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना पड़ेगा, शो टैब एंड कमांड्स वाले ऑप्शन पे। ये तीनों एक साथ शो होने लगेगा। लेकिन इसकी शॉर्टकट की अप्लाई करेंगे, कंट्रोल प्लस एफ वन। देखिए हो रहा है चेंजिंग। इसका एक और तरीका है, देखिए अगर आप माउस से किसी भी टैब पे माउस का राइट बटन दबाते हैं तो भी ये ऑप्शन आपको मिल जाएगा। ये मैंने आपको बहुत डीपली पढ़ाया है, मैं वर्ड में भी पढ़ाया है और एक्सेल में भी मैंने पढ़ाया है। देखिए यहाँ पे लिखा भी है कोलैप्स the ribbon. अगर आप इस ट्रिक को हटा देंगे तो पूरा ऑप्शन आपको दिखने लगेगा। देखिए अगर आप इस ट्रिक को लगा देते हैं तो पूरा ऑप्शन हाईलाइट नहीं होता है, ये डिसेबल हो जाता है, केवल रिबन। पुनः राइट क्लिक करिए, यहाँ पे आप इसको इनेबल कराइए, तो इसमें चार ऑप्शन दिया है। देखिए चारों ऑप्शन के बारे में मैंने आपको बताया अभी, इसके पहले भी मैंने बताया। पहला लिखा है कि customise quick access tool bar, तो क्विक एक्सेस टूल बार यही होता है ना। हम ये जानना चाहते हैं कि क्विक एक्सेस टूल बार में क्या है और क्या और ऐड करना चाहते हैं, तो इसके लिए आप इसी पे माउस का राइट बटन दबाइए और यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिलेगा customise quick access tool bar, इसी पे क्लिक करिए।
अभी चार ऑप्शन आपको दिखा रहा है, देखिए वन टू थ्री और फोर, चार ऑप्शन दिखा रहा है ना। और भी अगर आपको ऐड करना है तो बस आप इस पे क्लिक करते जाइए और ऐड पे क्लिक करते जाइए, यहाँ से भी ऐड करते जाइए और यहाँ से जैसे ही ऐड करेंगे तो यहाँ पे बता रहा है क्या? नहीं बता रहा है, क्यों? जब यहाँ से हम ओके कर देंगे तब पूरा डिटेल यहाँ पे शो होने लगेगा। देखिए बस कुछ नहीं करना, यहाँ से ओके कर देना, देखिए आके जुड़ गई, हो जाएगा। तो ये हमारा होता है क्या, क्विक एक्सेस टूल बार। पुनः राइट क्लिक करिए, सेकंड ऑप्शन दिया है show quick access tool bar below the ribbon. Ribbon के नीचे लेके आना चाहते हैं किसको, क्विक एक्सेस टूल बार को, तो सेकंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करिए, देखिए रिबन के नीचे आ गया। पहले तो रिबन के ऊपर था ना, अब रिबन के नीचे आ गया। पुनः इस पे माउस से राइट बटन दबाइए, फिर तीसरा ऑप्शन लिखा है कस्टमाइज द रिबन। अब रिबन में कस्टमाइज करके आप देखना चाहते हैं कि कौन सा ऑप्शन है, कौन सा ऑप्शन ऐड करना है, तो कस्टमाइज द रिबन पे क्लिक करिए। इतना सारा ऑप्शन है। इसके अलावा भी अगर कुछ और ऑप्शन ऐड करना है तो इस पे क्लिक करिए, ऐड पे क्लिक करके। लेकिन ये ऑलरेडी पहले से ऐड रहता है, पर ये चेक करने के लिए आप आसानी तरीके से आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। कोई दिक्कत? अब चलिए, इसको मैंने बताया, इसको टाइटल बार के नाम से जानते हैं। इसे टाइटल बार में क्विक एक्सेस टूल बार के बारे में बताया, प्लस सॉफ्टवेयर का नाम दिखाया है, और plus minimise maximise close button के साथ साथ आपका रिबन डिस्प्ले ऑप्शन भी है, प्लस यहाँ पे हेल्प मेनू भी होता है। इसकी शॉर्टकट की क्या होती है? हेल्प मेनू की शॉर्टकट की क्या होती है? क्या होता है? या Phone बटन होता है। किसी भी सॉफ्टवेयर का हेल्प मेनू ओपन करने के लिए या Phone बटन प्रेस करते हैं। मैंने लिखवाया भी है फंक्शन की के समय। और उसी के जस्ट नीचे हमारा क्या होता है? मेनू बार भी होता है, जिसको हम टैब के नाम से भी जानते हैं। और प्लस ये सारा का सारा हमारा क्या होता है? रिबन भी होता है। और सबसे नीचे हमारा क्या होता है? स्टेटस बार होता है। और एमएस power point में स्लाइड स्लाइड की साइज को अधिकतम 400% तक बढ़ाया जा सकता है और 10% तक छोटा भी किया जा सकता है। चलिए लिखिए इसमें introduction of power point.
नोट हो गया ना? एक चीज देखिए, जैसे ही आप power point का पेज, जैसे ही आप power point का सॉफ्टवेयर स्टार्ट करते हैं तो आपके सामने पहला प्रॉब्लम ये आता है कि आपको यहाँ पे कहीं कर्सर दिखता नहीं। देखिए कहीं कर्सर दिख रहा है? कर्सर तब दिखेगा जब हम इस पे क्या करेंगे, क्लिक करेंगे। लेकिन अगर इस लेआउट को हम ब्लैंक कर देते हैं तो भी कर्सर हमको दिखता नहीं। क्योंकि ब्लैंक हम इसलिए करते हैं क्योंकि हमको कोई भी स्लाइड अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से बनाना होता है। समझ में आ रहा है ना? तो जैसे मान के चलिए कि हमको कुछ लिखना हो तो इसके लिए आप इंसर्ट टैब में जाइए और यहाँ से आपको लेना है सबसे पहले टेक्स्ट बॉक्स। जैसे ही टेक्स्ट बॉक्स पे आप क्लिक करेंगे तो आप इसको ऐसे ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे और कुछ भी अगर आपको टाइप करना होगा तब आपका यहाँ पे कर्सर आपको दिखेगा ब्लिंक करते हुए। फिर आप यहाँ पे कुछ जो भी आपको टाइप करना होगा आप यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। जैसे मान के चलिए कि हमको लिखना है introduction of power point, तो बस यहाँ पे आप टाइप करेंगे तब जब आप क्या करेंगे, टेक्स्ट बॉक्स इंसर्ट कराएंगे, ठीक है, introduction of power point, ठीक है ना। तो ये आपका इस तरीके से लिखा हुआ आ जाएगा। और इसके बाद से जैसे मान के चलिए कि आपको अलग अलग प्रकार का जब स्लाइड आपको बनाना होगा तो जैसे आपको करना क्या पड़ेगा, देखिए मैंने अभी आपको लिखवाया भी है कि इसमें हम स्लाइड पर ही कोई प्रेजेंटेशन बना सकते हैं। इसको क्या बोलेंगे, इसको स्लाइड ही बोलेंगे। स्लाइड का कुछ कलर देना होगा तो जैसे ये मान के चलिए कि पूरा पूरा व्हाइट व्हाइट दिख रहा है तो उतना अच्छा नहीं लग रहा, इसका थोड़ा सा बैकग्राउंड कलर आप करना चाहते हैं, इसके लिए डिजाइन टैब आपका रखा हुआ है। देखिए देखिए इतना सारा यहाँ पे डिजाइन टैब में ऑप्शन मिलेगा आपको। इसमें आप अलग अलग अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से यहाँ पे अलग अलग आप प्रेजेंटेशन आप बना सकते हैं। देखिए अब कैसे दिख रहा है, कुछ ऐसे इंटरफेस में। ठीक है ना। तो यहाँ पर देखिए सब पे एक ही कलर अप्लाई हो गया ना। हम ये चाहते हैं कि इसमें थोड़ा सा डिफरेंट हो डिजाइन, तो आप यहाँ पे पुनः चले आइए डिजाइन टैब में और यहाँ से आकर के अगर आपको ये वाला लगाना है तो इसी पे माउस का राइट बटन दबाइए और यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिलेगा अप्लाई टू सिलेक्टेड स्लाइड। इस पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो यही अप्लाई हो जाएगा। इस इस पे देखिए कितना अलग अलग प्रकार का आया हुआ है, देखिए अलग अलग डिजाइन टाइप यहाँ पे मिला हुआ है। यहाँ पे बहुत सारा डिजाइन आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से बना सकते हैं। और ये मैं पूरा बताऊंगा आप लोगों को करना क्या है, देखिए मैं बता रहा हूँ। आप लोग लैब में जाइए और लैब में जाने के बाद देखिए लैब में आप जाइए और लैब में जाने के बाद आपको करना क्या है, यहाँ पे लेआउट पे आइएगा और जब power point ओपन करिएगा तो लेआउट पे आकर के यहाँ पे ले लीजिएगा ब्लैंक लेआउट। और कलर भी इसका चेंज करना है तो डिजाइन में मैंने अभी आपको बताया है, आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से कोई कलर चूज कर लीजिएगा जो भी आपको अच्छा लगता है, ठीक है। और यहाँ पे इंसर्ट में आइएगा, कहाँ पे आना है, इंसर्ट में, और यहाँ पे टेक्स्ट बॉक्स ले लीजिएगा और इसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर लीजिएगा और यहाँ पे लिख लीजिएगा एमएस ऑफिस, मैंने अभी बनाया था ना, नहीं मिट गया लग रहा है, एमएस ऑफिस 2013, एमएस ऑफिस 2013 में अब कौन कौन सा सॉफ्टवेयर आता है ये मैंने आपको बताया है ना। इस सॉफ्टवेयर का एक अलग अलग प्रेजेंटेशन आपको बनाना है, कैसे बनाना है मैं आपको बता रहा हूं। देखिए एमएस ऑफिस 2013 एक ये प्रेजेंटेशन हो गया, आप इसको कंट्रोल यू से अंडरलाइन कर दीजिएगा। अब इसको थोड़ा सा ऊपर लेके चले जाइएगा, ये फ्रंट पेज है, ठीक है। पुनः इसी का एक और डुप्लीकेट बनाने के लिए कंट्रोल के साथ डी बटन, इसी का एक और ऐसे ले लीजिएगा। अब चूंकि एमएस ऑफिस 2013 के अंतर्गत कौन कौन सा सॉफ्टवेयर आता है, Ms Word आता है, इसके बाद Ms Excel आता है, इसके बाद से एमएस Power Point आता है, एमएस Power Point, इसके बाद एमएस एक्सेस भी आता है, इसके बाद एमएस आउटलुक भी आता है, ठीक है। अब इसको सिलेक्शन करके और यहाँ पे आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से यहाँ पे आप चाहेंगे तो इसको बोल्ड कर लीजिएगा, इसको कुछ कलर दे दीजिएगा चूंकि फ्रंट पेज है ये, ठीक है। और यहाँ पे इसको थोड़ा सा आप ऐसे छोटा कर लीजिएगा। अब यहाँ पे सब पे बुलेट्स लगा दीजिएगा, सिलेक्शन करने के बाद यहाँ से बुलेट्स भी लगा दीजिएगा, ठीक है। एक मैंने तरीका बताया आपको, एक प्रेजेंटेशन हमारा तैयार हुआ केवल एमएस ऑफिस 2013 का। अब इसका कुछ कलर आपको देना है तो डिजाइन मैंने अभी आपको पढ़ाया है, इसमें बहुत सारा डिजाइनिंग का मिल जाएगा आपको। देखिए अब जो भी इसमें से आपको अच्छा लगता है इसमें से आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से चूज कर लीजिएगा, ठीक है ना। यहाँ से मैंने चूज कर लिया, जो भी आपको लेना हो यहाँ से बहुत सारा वैसे दिया हुआ है कलर वगैरह, ठीक है, आप लोग चूज कर लीजिएगा। अब इसी का एक और बनाने के लिए कंट्रोल एम दबा दीजिएगा। अब यहाँ पर भी आप इंसर्ट में आइएगा और यहाँ पे इंसर्ट पे आने के बाद टेक्स्ट बॉक्स ले लीजिएगा। अब ऐसे ही ड्रैग एंड ड्रॉप करिएगा, इसमें आपको केवल टाइप करना है Ms Word 2013, यहाँ आप लिख लीजिएगा अबाउट, मतलब इस स्लाइड के अंदर एम इसमें आपको टाइप करना है किसके बारे में, Ms Word के बारे में आपको टाइप करना है। उसका introduction आप लिखिए और प्लस उसका इमेज भी आपको लगाना है, ठीक है। तो इसके लिए बहुत इजी तरीका है, गूगल क्रोम पे आ जाइएगा और यहाँ पे आपको केवल सर्च करना है introduction of Ms Word, introduction of Ms Word Hindi, और एंटर करेंगे तो पूरा आ जाएगा आपके पास। देखिए अब बस ऐसे कॉपी सिलेक्शन करिए और ऐसे इसको कॉपी कर दीजिएगा। कॉपी करने के बाद उसी में ला करके पेस्ट कर लीजिएगा, बस कंट्रोल प्लस भी बटन दबा दीजिएगा, कुछ नहीं करना है। ऐसे सिलेक्शन करके इसकी साइज को थोड़ा आप इंक्रीज कर दीजिएगा, ठीक है। अब यहाँ से इसकी साइज को थोड़ा सा बड़ा कर लीजिएगा ऐसे। बोलिए टाइम लगा? लिखेंगे तो टाइम लगता कि नहीं लगता? आप आसानी तरीके से कॉपी पेस्ट करिए। अब इसका फिगर भी आप यहाँ से डाउनलोड कर लीजिए। जैसे आपको फिगर चाहिए एमएस ऑफिस का, Ms Word का फिगर चाहिए तो यहाँ पे टाइप करिए Ms Word पिक्चर। बस यहाँ से इस इमेज को राइट क्लिक करके सेव इमेज एज पे आ जाइएगा और इस इमेज को आप डाउनलोड कर लीजिए, जहां पर भी आपको डाउनलोड करना हो। पर ध्यान दीजिएगा, या तो पीएनजी का फाइल होना चाहिए और नहीं तो जेपीजी का होना चाहिए, इसमें केयर कर लीजिएगा आप लोग। चलिए इस पे आकर के पुनः आप इसको इंसर्ट कराना चाहते हैं तो इंसर्ट में आइए और पिक्चर पे आइए और यहाँ से आप इसको इंसर्ट करा लीजिए। कहाँ पे मैंने सेव किया था, ये रहा, आप इसको इंसर्ट करा लीजिए। क्योंकि बहुत बड़ा आएगा, इसको छोटा कर लीजिएगा इसे। इस तरीके से आप अलग अलग स्ट्रक्चर बनाइए, बन जाएगा। इतना बनाइए, इसकी विशेष फॉर्मेटिंग करिए, शेष हम लोग आगे की क्लास में पढ़ा जाएगा। क्योंकि होम टैब में ऐसा बहुत सारा ऑप्शन है जो ऑलरेडी आपको Ms Word में पढ़ा दिया गया है। इस पूरे ऑप्शंस का बारी बारी से प्रैक्टिकल करके आप लोग देखिएगा, ठीक है।